नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
खान सर समेत कई कोचिंग संचालकों के खिलाफ केस दर्ज। बिहार में आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा में धांधली के आरोपों के बाद हुए बवाल में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। बता दें, मशहूर यूट्यूब और शिक्षक खान सर समेत कई कोचिंग संचालकों के खिलाफ पटना में केस दर्ज किया गया। पुलिस ने कोचिंग संचालकों पर छात्रों को भड़काने का आरोप लगाया है। वहीं बवाल में चिन्हित छात्रों की गिरफ्तारी की कोशिश में भी पुलिस जुट गई है। बता दें, पटना के कई लॉज और हॉस्टलों में बुधवार की देर शाम छापेमारी शुरू कर दी गई। बुधवार को लगातार तीसरे दिन छात्रों ने कई जिलों में बवाल काटा। सबसे ज्यादा हिंसक वारदातें पटना और गया में देखने को मिली। बता दें, गया में पैसेंजर ट्रेन की चार बोगियों को फूंक दिया गया। इसी के बाद हरकत में आई पुलिस ने कोचिंग संचालकों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। बता दें, पटना के पत्रकार नगर पुलिस स्टेशन में कोचिंग संचालकों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। जिन कोचिंग संचालकों और शिक्षकों के खिलाफ केस हुआ है, उसमें सबसे बड़ा नाम खान सर का है। हालांकि खान सर को इस बात की पहले से आशंका थी। उन्होंने अपनी तरफ से मीडिया में पक्ष भी रखा था। एक वीडियो जारी कर छात्रों को हिंसक आंदोलन नहीं करने की अपील भी की थी। बता दें, खान सर के अलावा पटना के एस के झा समेत कई शिक्षकों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। Jharkhand सरकार 80 लाख से अधिक श्रमिकों के लिए कुछ खास करने जा रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को कहा है कि कोविड से जुड़े लॉकडाउन के दौरान राज्य के मजदूरों को विभिन्न समस्याओं का सामना करना पड़ा, जिनके निदान के लिए सरकार अगले डेढ़ वर्षों के भीतर समग्र प्रवासन नीति तैयार करेगी, जिसके लिए ई श्रम पोर्टल पर असंगठित क्षेत्र के 80 लाख से अधिक श्रमिकों का निबंधन किया जा चुका। बता दें, देश के तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर अपने संबोधन में मुख्यमंत्री ने कहा कि संथाल परगना प्रमंडल से मजदूरों का अधिक पलायन होता है। इन मजदूरों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के दौरान उन पर जो बीती वह पूरा देश जानता है, इसलिए असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों का निबंधन कराने हेतु ई श्रम पोर्टल आरंभ किया गया है, जिस पर राज्य के कुल 80 लाख से अधिक श्रमिकों का निबंधन किया जा चुका है। आरआरबी एनटीपीसी बवाल, आगजनी के बाद चौदह ट्रेनें रद्द। आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा में धांधली को लेकर आक्रोशित छात्रों का गुस्सा रेलवे स्टेशन और ट्रेनों पर निकल रहा है। बता दें, गया में बुधवार को कुछ घंटे के अंतराल पर दो बार ट्रेन की बोगियों में आग लगा दी गई। पहले एक बोगी में आग लगाई गई, कुछ घंटे बाद तीन और बोगी को आग के हवाले कर दिया गया। बता दें, श्रमजीवी एक्सप्रेस पर पथराव भी किया गया। छात्रों के आक्रोश को देखते हुए बुधवार को गया पटना के बीच चलने वाली 12 पैसेंजर ट्रेनों सहित कुल 14 ट्रेनों का परिचालन रद्द किया गया। कुछ ट्रेनों को अलग अलग स्टेशनों पर घंटों रोक दिया गया।
Jharkhand गठन के बाद अब तक 21 वर्षों में छियानवे सौ इकतीस नक्सली गिरफ्तार। डीजीपी। Jharkhand के पुलिस महानिदेशक डीजीपी नीरज सिन्हा ने कहा है कि अलग राज्य गठन के बाद पुलिस ने पिछले लगभग 21 वर्षों में छियानवे सौ इकतीस नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। उन्होंने कहा कि इस दौरान उनके कब्जे से पुलिस से लूटे गए 524 हथियारों समेत हजारों हथियार और बड़ी मात्रा में गोला बारूद भी बरामद किए गए हैं। बता दें, बुधवार को देश के तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर Ranchi के पुलिस ग्राउंड में परेड की सलामी लेने के बाद डीजीपी ने बताया कि वर्ष 2000 में बहुत सीमित संसाधनों के साथ निर्मित नए राज्य में अपने संकल्प की बदौलत राज्य की पुलिस ने माओवादियों व अन्य नक्सली संगठनों के खिलाफ अभियान चलाया, जिसमें अभी तक कुल छियानवे सौ इकतीस नक्सली गिरफ्तार किए गए। आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों का Jharkhand में बवाल। नई दिल्ली हावड़ा ग्रैंड कोड सेक्शन के कोडरमा गया रेलखंड पर बुधवार को आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों के आंदोलन का असर देखने को मिल रहा है। बता दें, 26 जनवरी को कोडरमा के रास्ते होकर चलने वाली कई यात्री ट्रेनों को विभिन्न स्टेशनों पर दोपहर साढ़े ग्यारह बजे रोक दिया गया। जानकारी के अनुसार अभ्यर्थियों ने बिहार के गया जंक्शन में चार बोगियों को आग लगा दी है, जमकर प्रदर्शन कर रहे हैं। लगातार उनका आंदोलन जारी है। बता दें, संध्या सात बजे तक ट्रेनों का पहिया पूरी तरह जाम रहा। दिन में बारह बजे के करीब कोडरमा गया सेक्शन के अंतर्गत गुरपा में भी 20 मिनट के लिए ट्रैक पर प्रदर्शनकारी छात्र पहुंच गए थे। साहेबगंज के मोबाइल चोर गिरोह के चार सदस्य जमशेदपुर में गिरफ्तार। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर के साक्षी पुलिस ने मोबाइल चोरी करने वाले गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया है। बता दें, पुलिस ने उनके पास से पैंतीस मोबाइल बरामद किए हैं। वहीं गिरफ्तार होने वाले में हरि कुमार, अर्जुन नोनिया, अनिल महतो और एक नाबालिग शामिल है। बता दें, सभी साहेबगंज जिले के पहाड़पुर गांव के रहने वाले हैं। इनका मुख्य काम चोरी करना है। इस बात की जानकारी सीसीआर डीएसपी अनिमेश गुप्ता ने पत्रकारों को दी है। डीवीसी के लगातार बिजली कटौती पर गुस्से में मंत्री जगरनाथ महतो। डीवीसी द्वारा लगातार बिजली कटौती किए जाने से गुस्से में दिखे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। बोकारो परिसदन में डीवीसी अधिकारियों संग बैठक कर शिक्षा मंत्री ने नाराजगी जताई। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन सरकार को बदनाम करने की बड़ी साजिश हो रही है। बता दें, इस मुद्दे पर डीवीसी अधिकारियों से लगातार बिजली कटौती किए जाने पर सवाल पूछा। इस पर डीवीसी के अधिकारी इसे आला अधिकारियों का निर्णय बताया। जगरनाथ महतो ने बोकारो डीसी को डीवीसी पर जिले का बकाया जलकर सेस, परिवहन सेस सहित अन्य सेस का रिकॉर्ड तैयार कर डीवीसी से पैसे की वसूली करने का निर्णय दिया। बता दें, श्री महतो ने कहा कि हमारे जमीन पर प्लांट, पैसा और पानी डीवीसी इस्तेमाल कर रहा है और बिजली से हमें ही वंचित किया जा रहा है, यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
देवघर एयरपोर्ट से उड़ान के लिए दो एयरलाइंस कंपनियों ने दी सहमति। देवघर एयरपोर्ट से दो एयरलाइंस कंपनियों द्वारा हवाई सेवा शुरू करने के लिए सहमति जताए जाने के बाद अब यहां से फ्लाइट की फ्रीक्वेंसी और स्लॉट तय की जा रही है। बता दें, केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्रालय के उपक्रम फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा देवघर एयरपोर्ट से एयरलाइंस कंपनियों की उड़ानों की फ्रीक्वेंसी तय करने के लिए सभी मानकों का अध्ययन शुरू कर दिया गया है। देवघर एयरपोर्ट से एक एयरलाइंस कंपनी की कितनी फ्लाइट का स्लॉट होगा, इसका आकलन फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा तकनीकी बिंदुओं पर की जा रही है। आरआरबी एनटीपीसी के गुस्साए छात्रों ने रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों की तीन बोगियों को फूका। आरआरबी एनटीपीसी परिणाम के विरोध में छात्रों के द्वारा किए जा रहे उग्र प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है। बता दें, गया रेलवे स्टेशन पर देर शाम उग्र छात्रों ने दोबारा तांडव मचाया। छात्रों ने गया रेलवे स्टेशन के एक नंबर रेलवे गुमटी के समीप खड़ी एक ट्रेन की तीन बोगियों को आग के हवाले कर दिया। वहीं सूचना मिलने के बाद फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने का प्रयास किया। Jharkhand में कोरोना के एक हज़ार नौ केस मिले, जबकि उनतीस सौ इक्कीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह हज़ार नौ सौ ग्यारह है। भारत में दो लाख उनचास हज़ार दो सौ पचपन नए केस मिले, जबकि दो लाख साठ हज़ार एक सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख दस हज़ार चार सौ सोलह है। निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय को नौकरी, सीएम Hemant. तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर dumka के पुलिस लाइन ग्राउंड में सीएम hemant सोरेन ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। इस दौरान परेड का निरीक्षण और सलामी भी लिए। इस मौके पर उन्होंने जहां सीएम सपोर्ट पेट्रोल सब्सिडी योजना का शुभारंभ किया, वहीं कई घोषणाएं भी की। बता दें, इसके तहत Ranchi में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनाने के अलावा राज्य भर में अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय, तीन सौ पच्चीस प्रखंड स्तरीय लीडर स्कूल और चार हज़ार इक्यानवे ग्राम पंचायत स्तरीय आदर्श विद्यालय विकसित करने पर जोर दिया। वहीं फूलो झानो आशीर्वाद योजना के तहत चौदह हजार से अधिक महिलाओं को सम्मानजनक आजीविका से जोड़ने की बात कही। इसके अलावा ई श्रम पोर्टल पर असंगठित क्षेत्र के अस्सी लाख से अधिक श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन होने, विभिन्न नियुक्ति नियमावली में संशोधन और गठन के बाद इकतालीस सौ बयालीस रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए जेएसएससी को अधियाचना भेजने, केंद्र द्वारा धान पर घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य के अतिरिक्त किसानों को एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल की दर से राज्य सरकार द्वारा बोनस देने के बाद सहित अन्य बातें कही। आरपीएन सिंह के बीजेपी में जाने से कांग्रेस सतर्क। Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी आरपीएन सिंह के भाजपा में शामिल होने के बाद कांग्रेस आलाकमान काफी सतर्क हो गया है। बता दें, बुधवार को नई दिल्ली में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने राहुल गांधी से मुलाकात की। Jharkhand की ताजा राजनीतिक घटनाक्रम से उन्हें अवगत कराया। बता दें, नई दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात के बाद Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि आरपीएन सिंह के भाजपा में जाने Jharkhand की सियासत पर कोई असर नहीं पड़ेगा।
आरपीएन सिंह को कांग्रेस से पूरा मान सम्मान दिया, लेकिन उन्होंने गलत निर्णय लिया। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि Jharkhand में कांग्रेस पूरी तरह एकजुट है। आईआईटी धनबाद में नौकरी की बारिश। कोरोना काल में एक ओर जहां नौकरियों के अवसर कम हुए हैं, वहां तकनीकी संस्थानों में कैंपस प्लेसमेंट की बहार आई हुई है। बता दें आईआईटी आईएसएम धनबाद में बम्पर कैंपस प्लेसमेंट हुआ है। अभी तक लगभग 900 छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट हो चुका है। बता दें कोरोना के बावजूद आईआईटी में नौकरी में कमी नहीं आई है। आईआईटी में अभी तक 221 कंपनियों ने कैंपस के लिए अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। इस बार ऑफ कैंपस में सर्वाधिक एक करोड़ और ऑन कैंपस में 50 लाख रुपए का सालाना पैकेज मिला है। वहीं आईआईटी प्लेसमेंट डिपार्टमेंट की ओर से मंगलवार को जारी आंकड़े के अनुसार छात्रों को अभी तक औसतन उन्नीस पॉइंट दो पाँच लाख का पैकेज मिला है। मंत्री हफीजुल ने स्टेडियम में किया झंडोत्तोलन। देवघर के नगर स्टेडियम में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर राज्य सरकार के मंत्री हफीजुल हसन ने झंडोत्तोलन किया और तिरंगे को सलामी दी। इस अवसर पर जैप के जवानों और पुलिस बल द्वारा परेड और सरकारी विभागों द्वारा झांकी निकाली गई। इस अवसर पर मंत्री ने उपस्थित लोगों को संबोधित भी किया। मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने लोहरदगा में किया झंडोत्तोलन। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर लोहरदगा के बीएस कॉलेज स्टेडियम में वित्त सह खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने ध्वजारोहण किया। इस मौके पर मंत्री डॉक्टर उरांव और डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने संयुक्त रूप से परेड का निरीक्षण किया। बता दें कार्यक्रम में सबसे बेहतर परेड के लिए जिला पुलिस बल की महिला बटालियन को प्रथम पुरस्कार दिया गया। वहीं द्वितीय पुरस्कार जिला पुलिस बल के पुरुष बटालियन को और तृतीय पुरस्कार जिला गृह रक्षा वाहिनी को दिया गया। बता दें सार्जेंट मेजर सुरेंद्र कुमार ओझा को बेस्ट कंपनी कमांडर का पुरस्कार दिया गया। राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand के अफसरों को किया सम्मानित। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान पर गणतंत्र दिवस समारोह के शुभ अवसर पर भव्य समारोह का आयोजन किया गया था, जहां पर मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल रमेश बैस मौजूद थे। बता दें इस दौरान वहां पर मौजूद सभी लोगों को उत्साह देखते ही बन रहा था। सबसे पहले उन्होंने झंडोत्तोलन किया, उसके बाद उन्होंने परेड की सलामी ली, जिसके बाद उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आज का दिन हमारे लिए बेहद खास है। संविधान की वजह से आज हमने आज़ादी के उद्देश्यों और आदर्शों हासिल करने में सफलता पाई है। dumka से सीएम Hemant ने पेट्रोल सब्सिडी योजना की शुरुआत की। सीएम हेमंत सोरेन ने राज्यवासियों को पेट्रोल सब्सिडी योजना की सौगात दी है। बता दें dumka के पुलिस ग्राउंड से इसकी शुरुआत करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा, इस योजना का दो पहिया वाहन रखने वाले गरीबों को लाभ मिलेगा। इस मौके पर पांच लाभुकों को सांकेतिक तौर पर सब्सिडी का चेक प्रदान किया। बता दें सीएम के हाथों इस योजना का पहला लाभ लेने वाले संतोष मुर्मू पहले लाभुक बने।
इसके अलावा बुदिन किस्कू, राजेश मिस्त्री, मार्टिन मुर्मू ने भी योजना का अनुदान मुख्यमंत्री के हाथों प्राप्त किया। गिरिडीह में नक्सलियों ने दो जगहों पर फहराया काला झंडा। गिरिडीह जिले में नक्सलियों का उत्पात थमने का नाम नहीं ले रहा है। बता दें, नक्सलियों ने डुमरी प्रखंड के अमरा पंचायत सचिवालय के सामने और बिशुनगढ़ क्षेत्र के राजकीय उत्क्रमित मध्य विद्यालय डमको में काला झंडा फहरा कर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। बता दें, इस दौरान पर्चे भी छोड़े हैं। जानकारी मिलते ही पुलिस काला झंडा और पर्चे को जब्त कर लिया है। वहीं दूसरी ओर खरकी में एक मोबाइल टावर को भी उड़ा दिया है। मालूम हो कि एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला दी के गिरफ्तारी के विरोध में नक्सली संगठन 21 से 26 जनवरी तक प्रतिरोध दिवस मना रहे थे। वहीं आज 27 जनवरी को एक दिवसीय बिहार Jharkhand बंद की घोषणा भी की है। गणतंत्र दिवस के मौके पर सीएम Hemant ने राज्य की जनता से कहा, Jharkhand की उपराजधानी dumka में गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन बड़े ही धूमधाम से हुआ। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने तिरंगा को सलामी दी। इस दौरान लोगों का उत्साह देखते ही बन रहा था। इस मौके पर शानदार पुलिस परेड का आयोजन भी किया गया था। इस दौरान कोविड नियमों का भी खास ख्याल रखा गया। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने अपने भाषण में सबसे पहले अमर शहीदों को श्रद्धांजलि दी और उनकी शहादत को सलाम नमन किया। इसके बाद उन्होंने परेड की सलामी ली। उन्होंने इस मौके पर राज्यवासियों को संबोधित करते हुए कहा कि तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई देता हूं और अभिनंदन करता हूं। उन्होंने मौके पर महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू समेत Jharkhand के तमाम वीर सैनिकों को श्रद्धांजलि दी। बीजेपी के 27 नेताओं पर गिरफ्तारी का तलवार लटका। सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा, भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष आरती कुजूर, प्रवक्ता प्रतुल नाथ शाहदेव समेत कई अन्य भाजपा नेताओं पर गिरफ्तारी की तलवार एक बार फिर लटक गई है। बता दें, निचली अदालत ने संजय सेठ समेत अन्य 27 आरोपियों की अग्रिम जमानत याचिका सुनवाई पश्चात खारिज कर दी। इन लोगों पर विधानसभा मार्च के दौरान प्रशासनिक कार्यों में बाधा पहुंचाने, हवलदार से हथियार छीनने का प्रयास करने समेत अन्य आरोप हैं। वहीं मामले को लेकर सदर अंचलाधिकारी अमित भगत ने 8 सितंबर 2021 को धुरवा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। Jharkhand के मॉडल स्कूलों में होगी 1335 शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand में शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। दरअसल Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार राज्य के नवासी मॉडल स्कूलों में संविदा के आधार पर 1335 शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए वित्त विभाग से भी स्वीकृति मिल गई है। फिलहाल राज्य सरकार मॉडल स्कूलों में अनुबंध के आधार पर ही शिक्षकों की नियुक्ति करेगा, जिसके लिए शिक्षकों को एक तय राशि दी जाएगी।
शिक्षा के विकास में सरकार सजग और संवेदनशील। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने कहा कि शिक्षा विकास का आधार है। ऐसे में शिक्षा के प्रति हमारी सरकार सजग और संवेदनशील है। इस सिलसिले में राज्य भर में 80 उत्कृष्ट विद्यालय, 325 प्रखंड स्तरीय लीडर स्कूल और चार हज़ार इक्यानवे ग्राम पंचायत स्तरीय आदर्श विद्यालय को विकसित किया जा रहा है। साथ ही ऑनलाइन शिक्षा को और सुगम और कारगर बनाने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि भारत सरकार द्वारा जारी किए गए शैक्षणिक सूचकांक में Jharkhand को उनतीस अंकों का फायदा हुआ है, जो पूरे देश में सर्वाधिक है। बता दें, मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षण व्यवस्था के लिए सामग्रियों को विकसित किया जा रहा है। इसके लिए 250 विद्यालयों को विशेष रूप से चिन्हित कर वहां प्रायोगिक तौर पर मातृभाषा आधारित शिक्षण व्यवस्था लागू करने की योजना बनाई गई। इस योजना के परिणाम का आकलन कर अन्य विद्यालयों में भी व्यवस्था को लागू किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.